हजारों करोड़ों हिंदुओं की आस्था से जुड़ा राम मंदिर आखिर कब तक बनेगा, कब बनकर तैयार होगा, यही सबकी जुबान पर सवाल है। लेकिन अब इसका जवाब मिल गया है। अयोध्या के संतों ने इस सवाल का जवाब दे दिया है। रामलला के दर्शन करने और ट्रस्ट के अध्यक्ष को जन्मोत्सव की बधाई देने राम की नगरी अयोध्या पहुंचे स्वामी वासुदेवानंद ने कहा कि प्रस्तावित मॉडल पर ही राम मंदिर बनेगा। ये मॉडल करोड़ों हिंदुओं के दिल में बसा है। इसका पूजन घर घर हो चुका है। जो लोग विश्व का सबसे ऊंचा राम मंदिर बनाने की बात कर रहे हैं, मैं उनको नहीं जानता। मैं उनसे पूछता हूं कि कितना ऊंचा मंदिर बनाना चाहते हैं। स्वामी वासुदेवानंद ने कहा कि विशाल राम मंदिर की मांग करने वाले खुद विशालता की परिभाषा नहीं जानते, वो इसकी परिभाषा बताएं। संगमरमर के पत्थर से मंदिर बनाने पर वासुदेवानंद ने कहा कि संगमरमर का पत्थर है कहाँ? मकराना उदयपुर, जयपुर में मकराना का पत्थर नहीं है, ये कचरे पत्थर है जो 10 साल में टूट जाएंगे। वासुदेवानंद ने साफ कह दिया है कि सरकार बनती रहेगी और मंदिर का काम होता रहेगा। मंदिर निर्माण में सीमेंट गारे से जुड़ाई होकर सुखाना नहीं, सिर्फ पत्थरों को सेट करते जाना है। ऐसे में मंदिर का निर्माण कम समय में ही पूरा हो जाएगा। वहीं अखिल भारतीय संत समिति के महामंत्री जितेंद्र आनंद सरस्वती ने कहा है कि राम मंदिर साल 2022 तक बन जाएगा। हमारी इच्छा है कि लोग चुनाव मैदान में उतरें, उससे पहले रामलला मंदिर में खेलते हुए दिखें। इसके अलावा जितेंद्र आनंद सरस्वती ने कांग्रेस और सपा को भी निशाने पर लिया। कहा कि कांग्रेस और समाजवादी सरकारों ने सदैव राम मंदिर निर्माण में बाधाएं पहुंचाने का ही काम किया। जब रामलला के भक्त योगी आदित्यनाथ सत्ता में आए तभी मंदिर का फैसला हो सका। अब जब अयोध्या में संतों ने ही राम मंदिर के निर्माण को लेकर ऐलान कर दिया है तो अब निश्चित ही साल 2022 तक राम मंदिर का निर्माण हो जाएगा। जो लोग रामलला के दर्शन को व्याकुल हैं, उन्हें अयोध्या में बैठे देखना चाहते हैं। ऐसे राम भक्तों के लिए इससे बड़ा पल और क्या होगा।